नमस्कार नए साल का गाज हो चुका है और नए साल में नई उमंग और नए जोस के साथ नए साल का लोग स्वागत कर रहे हैं और इस वक्त हम एक ऐसे सक्स से आपको मिलवाने जा रहे हैं जिन्होंने अपने जीवन में कई ऐसे रचनाय की हैं ये खासकर से खासकर एक रचना और सहित्यकार के रूप में जाने जाते हैं काफी पूराने सहित्यकार हैं राजकुमार प्रसाद जी वैसे ये काफी लंबे अर्शे से कई रचनाएं कर चुके हैं कई भासाओं का इने ज्ञान है कई भासाओं में ये अपने रचना को प्रस्तूत भी कर चुके हैं और देश करता हूँ और सबसे पहले मैं बता दूँ कि यह हमारा उपनाम प्रेमी साहितकारों की देन है जिसको लेकर मैं ढोता हूँ किन्तो जिस भावना को लेकर मैं जीता हूँ वह है कनकन तक से प्यार मुझे है सेवक हूँ हर रचना का उच नीच मेरे सबसम ना भाव पराया अपना का छल प्रपंच से रहित नाड़ी सेवा धर्म कहूँ मैंने मीं अपने पर है मुझे भरोसा नाम भले जो हूँ प्रेमी तो बिल्कुल कही न कहीं ये आपके जो ये गीत है या आपकी जो ये रचना है ये संदेश भी देती है कि आप कहीं भी रहिए लोगों के प्रती सदभाव रखिए प्रेम से जीवन को जीजिये और सबके प्रती एक सहानुभूती भी आपके मन में होनी चाहिए क्योंकि प्रेम और सदभाव और कुसल बेवहार है तो अंसान जो है वो कहीं भी लोगों के बीच में ख्याती पाता है और लोगों के बीच में हमेशा लोकप्रियर रहता है और कहीं न कहीं यही बज़ा है कि आप भी इसी बेवहार और इसी कुसलता के कारण लोगों के बीच हमेशा लोग प्रियर है मैं जैसा कि आपने कहा मुझे बच्पन से ही लिखने का सोख है हमारे गाउं में भिखारी ठाकूर आये थे आप सब लोग जानते हैं बहुत बड़े कलाकार थे नर्तक थे नाटक कार थे अब तो देवगंगत हो गए लेकिन उनके अनिवाई हम लोग हैं और उनका अभी भी नाटक या गाना बजाना होता रहता है तो बच्पन से ही मैं इस समय रूची रखता हूं नाटक भी करता हूं नाटक लिखता हूं गीत लिखता हूं हिंदी मगी भूचपूरी में समान रूप से मैं लिखता हूं और गाता हूं तो प्रना तो नुह प्रेम, विरह, सदभावना, भक्ती, देशभक्ती, अध्यात में से जुड़े हुए सारे गीत हमारे रहते हैं, और तीनों भाषाओं में मैं सब तरह गीत लिखता हूं, विरह, गीत, प्रेम, और जितनी जो हमारी समस्याएं हैं, या विशंगतिया हैं, सब पर लिखने का प्रयास मैं करता हूं, रिरियू और दुर्वर्शन से भी जुड़ा हुआ हूं, और इस तरह से मैं अपने आपको एक गीतकार के रूप में, एक गाय के रूप में वानता हूं, और समाज की सेवा करता हूं. अगर कुछ आपके संग्रह में हो, तो जरूर चाहेंगे कि आप हमारे दर्सकों के लिए जरूर सुनाएं. ठीक है, मैं ब्यंग परहूंगा, लेकिन सबसे पहले मैं चाहता हूं, अगर आपके अनुमत्ती मिले, तो मैं एक सदभावना गीत, क्योंकि आवसक है आज हमारे देश के लिए, दुनिया के लिए, उसको मैं पढ़ लेता हूं, उसके बाद ब्यंग गीत में सुनाओंगा. हम लोग धर्म जाती उच नीच के बंधनों में जकड़े हैं, किस ने किया, क्यों किया, और हमें क्या करना है, इन ही सब भावनाओं पर आधारित, ये हमेरा गीत है, कि तेरा मेरा क्या करता है, ओ भोले इंसान, इस जग में कुछ नहीं, किसी का, सब है, धूल समान, एक दिन सब को जाना है, कोई नहीं बहाना है, जैसा कर्म करेगारे मन, वैसा ही फल पाना है, एक दिन सब को जाना है, इन सानी करतूत को देखो, धरती के अवधूत को देखो, जाती धर्म का पेर लगाया, पेर में स्वार्थ का बेर लगाया, बेर में मत भेदों के कीडे, वही तोड़ कर खाना है, एक दिन सब को जाना है, एक दिन सब को जाना है, दूशित बेर ही हम खाते हैं, दूशित ही बल बुद्धी पाते हैं, दूश करमों को हैं अपनाते, आपस में लड़ते लरवाते, ब्रांती में हम शानती चाहें, यह कैसा बचकाना है, एक दिन सब को जाना है, चंद्र सूर्य नभ थल को देखो, वायु धरा के जल को देखो, स्वार से रहित सब करते सेवा, बदले में ना लेते खेवा, इनकी क्रीपा रहे नहीं, इनकी क्रीपा रहे नहीं, नहीं अपना कोई ठिकाना है, एक दिन सब को जाना है, एक दिन सब को जाना है, आओ एक हो, हाथ मिलाएं, एक धर्म, एक जाती बनाएं, मिल कर प्रेम की जोती जलाएं, सब को अपने गले लगाएं, हसले खाले गाले जग में, हसले खाले गाले जग में, सब कुछ यहीं गवाना है, एक दिन सब को जाना है, कोई नहीं बहाना है, जैसा कर्म करेगा रेमन, वैसा ही फल पाना है, एक दिन सब को जाना है, बहुत खुबसूरत एक दिन सब को जाना है, और जैसा जो कर्म करेगा वैसा फल पाना है, तो ये खुबसूरत रचना जाहिर तोर पर एक प्रेणना देती है वैसे लोगों को जो अब जो नए साल की सुरुवात कर रहे हैं तो नए साल में एक प्रेणना देती है ये गीत ये रचना कि जरूर आप इस बारे में जरूर सोचें कि प्रेम से सदभाव से एक दूसरे क प अभ़ार होगा, वैसा ही आपको रीटर्निंग मिलेगा, लेकिन हम चर्चा कर रहे थे, कि जो साहितकार होते हैं, जो कलाकार होते हैं, रचनाकार होते हैं, वो अपनी छोटी-छोटी सब्दों में कुछ ऐसे गुंढ रहस को चिपा कर रखते हैं, जो सामने आने के बाद उसक संगीत के संगरा से अपने रचना के संगरा से हमारे लिए भी आपके दर्सकों के लिए भी कुछ ऐसी चीजे जरूर प्रस्तूत करें जरूर आपके लिए रखें सामने जो नए साल में आपको कहीं न कहीं प्रेणना देने का काम करेगी सर देखिए जैसे आपने गीत में कहा चत्भावनागीत में मेरे लिए सब बरावर हैं तो मैं एक ब्यांग सुनाता हूं ब्यांग में भी मेरे यही भावना है कि सब खुश रहे तो चाहे किसी शेत्र में लोग हैं तो उसी पर मैं आधारित एक ब्यांगीत सुनाता हूं का सुद खोरों का घुस खोरों का नूतन वर्सव मंगल में रहे सलामत धंधे उनके उनकी बग्या हरी रहे सब की जोली हो जाए खाली उनकी जोली भरी रहे निस्दिन चान्दी कटे सदा करचोरों का जमा खोरों का नूतन वर्स हो मंगल में नूतन वर्स हो मंगल में मंगल में वर्स उनका भी हो जो मिहनत की रोटी खाते सत्ते मार्ग पर चलते रहते परहित करते नहीं अघाते उनके भी दिन फिरे समय आवे अब मिहनत खोरों का नूतन वर्स हो मंगल में मेरा देश महान यहां खुश रहते हैं शैतान पेट भर खाते बेईमान सदारोते रहते इंसान सबका मंगल कर भगवान इमंदार या बेईमान मुझ पर भी कुछ देना ध्यान दोनों से पढ़ता है काम नूतन वर्स हो मंगल में तो नए साल में ये कामना कि आपका जो नए वर्स हो वो मंगल में हो और सर की इस रचना ने हमारी अभिलासा को हमारी जी ग्यासा को और बढ़ा दिया है और मैं उम्मीद करता हूँ कि जो भी हमारे दर्सक इस कारिकरम को देख रहे हैं उनके अंदर भी एक आसा जरूर खुबसूरत ये रचना अपनी हमारे दर्सकों के सामने रखी आप एक और रचना जो कुछ भी आपके पास है वो बार और निकाल लिए ताकि हमारे दर्सकों तक पहुंच सके मुझे ब्यंग लिखने में अब आनन्द आता है इसलिए लोग ब्यंग पसंद करते हैं तो एक अभिनंदन वर्स नौ वर्स हो मंगल मैं ऐसा हो यह साल बिछे यहां आतंक वादी जाल लोग सब फसे रहें नेता हो खुशहाल वे कर ले घर को माला माल लोब में धसे रहें भ्रस्टाचारी करे सवारी रत खीचे सदाचारी गारी चलती रहें कदाचारी फल खाए नहीं शर्माए फल रोपे उपकारी दाल गलती रहें शिक्षित घरे अब घास करे ना दानी चाचर न अपनी आँखें खोलें मुर्खों का हो राज ग्यानी सब बेलें पापर नहीं कुछ अपनी बोलें देश का हो यहाल रहें सब नेता ही खुश हाल सच्चा इंसान कहाए जनता हो बेहाल शिग्र बन जाए सब कंगाल भीखे ही मांग के खाए हे इश्वर कर ऐसा धनी न हो कई वे मेरे जैसा कि मेरा मान बढ़े अपने पर इतराओं देश का सबसे बड़ा कहाओं कि फूल और पान चड़े मैं हूँ राजकुमार मैं हूँ राजकुमार न मेरा घर ना कारोबार गीत बस लिखता हूँ कुत्तों से है यारी मुझे बिल्ली बड़ी है प्यारी इनही से सिखता हूँ नूतन वर्ष हो मंगल मैं नूतन वर्ष हो मंगल मैं नूतन वर्ष आप सब लोगों को सुखमय हो आनंदित रहें सब संपन रहें सप्रिवार सानंद रहें मेरी ये शुब कामना है नूतन वर्ष में धन्यवाद तो आपने देखा कि नए बर्ष में किस तरह से सरसुख कामनाय दे रहे हैं और बड़ा ही रोचक लगता है जब ऐसे किसी सक्सियत से हमारी मुलाकात होती है और हमारी कोशिस भी रहती है कि आप लोगों तक भी इनकी जो खुबसूरती है वो पहुँचे और इनी को नव बर्ष की मंगल सुख कामनाय देते हैं और यह आपको भरोसा दिलाते हैं कि हम ऐसे ही आपको ऐसे सक्सियत से मिलाते रहेंगे उनसे रूबरू कराते रहेंगे और उनके अनुभव अपने अनुभव आपके साथ साजह करते रहेंगे नमस्कार